हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे। मेरा नाम है sunil adhikari। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आठ बहुत ही यूनिक ऐसे कैरियर जो कि आप क्लास ट्वेल्थ के बाद परस्यू कर सकते हैं। अच्छा, ये कैरियर्स आपको गारंटी देते हैं कि आप बहुत ही हाई अर्न कर सकें, बहुत ज़्यादा आपकी सैलरी पैकेज रहेगा। थोड़ा सा हटके है, अलग है, ट्रेडिशनल कैरियर पाथ ये नहीं है। सो कहीं ना कहीं आपको अवेयरनेस रखनी पड़ेगी, अपने लेवल पर रिसर्च करना पड़ेगा। आ, जो मैं क्वालिफिकेशन या डिजायर जो एजुकेशन है इन फील्ड को परस्यू करने के लिए वो भी मैं बताने वाला हूं। तो कहीं ना कहीं पेरेंट्स को परसुएट करना पड़ेगा, रिसर्च करनी पड़ेगी, हार्डवर्क करना पड़ेगा, तब जाकर आप इन कैरियर्स को परस्यू कर पाएंगे। और अगर आप इन फील्ड में अच्छे हो पाएंगे तो sky is the limit in terms of earning है, आप जितना चाहे उतना अर्न कर सकते हैं। और आने वाले डिकेड में भी इन सभी स्किल का, इन कैरियर्स का बोलबाला होने वाला है। सो बिना टाइम वेस्ट करते हुए सबसे पहला हमारा यूनिक कैरियर्स में से कैरियर है जो कि है डाटा साइंटिस्ट का। डाटा साइंटिस्ट जानते हैं हम, data is the new currency बोलते हैं आजकल। जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको सही तरीके से कलेक्ट करना, उसको एनालाइज करना और सही तरीके से इंटरप्रिटेट करना, सही तरीके से सही लोगों तक पहुंचाना is a work of a data scientist, right. इसके लिए करना क्या पड़ेगा, देखिए, प्रिफरेबल है कि आपके पास पीसीएम हो, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स का आपका ट्वेल्थ तक का बैकग्राउंड हो। उसके बाद क्या करना है आपको, उसके बाद आपको बैचलर्स करना है या फिर मास्टर्स करना है, या तो मैथमेटिक्स में या स्टैटिस्टिक्स में या फिर इकोनॉमिक्स में। ये ज्यादातर प्रीफर्ड है। ट्वेल्थ तक साइंस का बैकग्राउंड आपका होना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए in order to become a data scientist. करना क्या है, ट्वेल्थ तक पीसीएम रखनी है, पीसीएम भी, भी होता है, PCMB physics chemistry mathematics and biology भी होता है, तब भी कॉम्बिनेशन ठीक है, नहीं तो मैथमेटिक्स आपके पास होना बहुत ज्यादा जरूरी है in order to become a data scientist. उसके बाद आपको बैचलर लेवल पे कोई भी आप बैचलर लेवल पे कर सकते हैं, बीएससी कर सकते हैं मैथमेटिक्स से, बीएससी कर सकते हैं स्टैट से, या फिर बीएससी कर सकते हैं इकोनॉमिक्स से। मास्टर्स में भी आप सेम एमएससी वगैरह या बीटेक वगैरह भी कर सकते हैं। सो यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं मैथमेटिकल बैकग्राउंड होना जरूरी है। Salary package six to eight lakh per annum, ये एवरेज स्टार्टिंग सैलरी पैकेज है। जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होता रहेगा इस फील्ड का, आप अनलिमिटेड अर्न कर सकते हैं। सेकंड हमारा जो कैरियर है वो है ब्लॉकचेन इंजीनियर का। रिसेंटली बहुत ज्यादा ये टर्म फेमस हो रही है, ब्लॉकचेन इंजीनियर। करना क्या पड़ेगा इसके लिए, देखिए ट्वेल्थ तक का आपका बैकग्राउंड यहां पर भी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स वाला होने वाला है। आजकल देखिए सब कुछ जितना भी आ, परचेजिंग है, बाइंग है, ऑनलाइन अर्निंग के तरीके हैं, सब कुछ हमारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में ही है, राइट। तो ब्लॉकचेन इंजीनियर भी ऐसे सॉफ्टवेयर वगैरह डेवलप करते हैं, एक एटमॉस्फेयर डेवलप करते हैं ऑनलाइन, जहां पर सारी चीज़ें बाइंग वगैरह हो सकती है, जहां से सॉफ्टवेयर डेवलप हो सकते हैं, ऑपरेट हो सकते हैं, वर्क हो सकता है। तो सॉफ्टवेयर से रिलेट करता है ब्लॉकचेन इंजीनियर, और ब्लॉकचेन इंजीनियरिंग जो है आने वाले फ्यूचर में इसी का ही बोलबाला होने वाला है। तो यहाँ पर कंप्यूटर्स की नॉलेज आपको बहुत ज़्यादा प्रेफरेबल रहेगी। तो अगर आप इलेवन ट्वेल्थ में भी कंप्यूटर्स वगैरह, IT वगैरह, सीएस वगैरह ऑप्शनल रखते हैं तो बहुत ही अच्छी चीज़ है। बैचलर लेवल पे भी आपको कंप्यूटर्स में ही अपनी यूजी कोर्स करना है, बीएससी कर सकते हैं, बीए कर सकते हैं कंप्यूटर्स में, आ, या फिर आप बीटेक कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस से, आप बीसीए कर सकते हैं बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, और मास्टर्स लेवल पे बोला जाए तो एमएससी, एमटेक, एमसीए वगैरह जैसे कोर्सेज आप कर सकते हैं। मेक श्योर करिएगा कि आप बिजनेस एनालिटिक्स, आईटी, सीएस जैसी स्पेशलाइजेशन को ज़्यादा प्रेफर करें। सैलरी स्ट्रक्चर आपके सामने है, राइट। थर्ड है हमारे पास फूड टेक्नोलॉजिस्ट। फूड इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है और कहीं ना कहीं फूड इंजीनियर जो हैं, फूड टेक्नोलॉजिस्ट जो हैं, उनकी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर आपको पीसीबी बैकग्राउंड ज़्यादा प्रेफर करेगा और आप बीटेक कर सकते हैं फूड टेक्नोलॉजी से, राइट। फूड टेक्नोलॉजी में सारी वो चीज़ें आ जाती है जहाँ पर हम फूड्स वगैरह की क्वालिटी को एनहेंस करते हैं, उनको एक्सट्रैक्ट करने के सोर्सेज को हम रिफाइन करते हैं, उनके जो क्वालिटी है उस पर ध्यान देते हैं, ताकि जो प्रोडक्ट, फाइनल प्रोडक्ट जो कस्टमर्स तक पहुंच रहा है, राइट, फाइनल प्रोडक्ट जो कस्टमर्स तक पहुंच रहा है, जो फूड पहुंच रहा है, उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी हो और ह्यूमन बीइंग की जो लॉन्जिविटी है उसको इंक्रीज कर पाए, right. Then you have nutrition और डाइटिशियन, ये भी बहुत ज़्यादा अभी फेमस है, राइट। न्यूट्रिशन बनना, न्यूट्रिशनिस्ट बनना, डाइटिशियन बनना, ये भी बहुत ज़्यादा आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा प्रेफरेबल कैरियर ऑप्शंस होने वाला है। करना क्या है, पीसीबी का आपको बैकग्राउंड रखना है, बीएससी या फिर एमएससी करनी है न्यूट्रिशन और डायटिक्स से, दोनों ही हमारे यूजी पीजी के मैंने बता दिया है। या फिर अगर ये नहीं कर पा रहे तो आप क्या कर सकते हैं, आप अलग जो है कॉमर्स से हैं, आर्ट्स से हैं, तो अपने यूजी के साथ सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कोर्सेज कर सकते हैं न्यूट्रिशन या फिर डाइटिशियन में। तो ये भी आपके पास करियर ऑप्शन है। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप पीसीबी या पीसीएम या साइंस बैकग्राउंड के हों तभी आप न्यूट्रिशन या डाइटिशियन फील्ड में एंट्री ले सकते हैं। आप बीए और बीकॉम वाले बच्चे भी फूड एंड न्यूट्रिशन वगैरह में या फिर डाइटिशियन वगैरह में एंट्री ले सकते हैं, right. Foreign language interpreter, right, translator जिसको बोलते हैं, बहुत अच्छी जॉब है। यहाँ पर आपको कोई भी एजुकेशन बैकग्राउंड आपका चल सकता है, इलेवन ट्वेल्थ आपने किसी भी बैकग्राउंड से करी हो, ग्रेजुएशन आपने किसी भी बैकग्राउंड से करा हो, आप ट्रांसलेटर की पोजीशन, फॉरेन लैंग्वेज ट्रांसलेटर की पोजीशन के लिए आप वर्क कर सकते हैं, राइट। बहुत अच्छी यहाँ पर भी सैलरी पैकेज है। Then you have a next career option called बेटा एनिमिनेटर। एनिमिनेटर क्या होता है? एनिमेटर। <laughs> एनिमिनेटर तो अलग चीज होती है, एनिमेटर क्या होता है? एनिमेशन वगैरह फील्ड से रिलेट करता है ये। तो यहाँ पर भी बहुत ज्यादा करियर ऑप्शंस अवेलेबल है। गेमिंग इंडस्ट्री जिस तरीके से बूम कर रही है, वहां पर भी बहुत सारे एमिनिटीज या बहुत सारे करियर ऑप्शंस हमारे पास हैं। किसी भी स्ट्रीम से आप ट्वेल्थ कर सकते हैं। मैथ अगर आपका बैकग्राउंड रहा है तो बहुत अच्छी चीज़ है और टेक्निकल एस्पेक्ट आपको समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप बीसीए कर सकते हैं या बीएफए कर सकते हैं एनिमेशन से, या फिर ग्रेजुएशन में बीए में भी एनिमेशन ऑफ वीएफएक्स है, बीएससी में भी एनिमेशन ऑफ वीएफएक्स है, ऐसी स्पेशलाइजेशन आप चूज कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट हमारा है इंटरनेशनल रिलेशन एक्सपर्ट। ये भी बहुत ज़्यादा प्रीफर्ड स्पेशलाइजेशन है। जितने भी पॉलिटिकल रिलेशंस होते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट लेवल पे हो, प्राइवेट लेवल पे हो, एक कहीं ना कहीं एक एक्सपर्ट की रिक्वायरमेंट होती है जो कि फॉरेन डेलीगेट्स को सर्व कर पाए, उनसे इंटरेक्ट कर पाए, कम्युनिकेट कर पाए। तो अगर आपको कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, उसमें वर्क करना चाहते हैं फ्यूचर में, तो आप ट्वेल्थ में आर्ट्स अपनी रख सकते हैं। अपना जो बैचलर लेवल पे बीए कर सकते हैं हिस्ट्री से, पॉलिटिकल से, साइंस से, लिबरल आर्ट्स से। तो ये सारे रेलेवेंट स्किल के साथ आप अपना इंटरनेशनल रिलेशंस में भी अपना करियर बना सकते हैं। Five to ten lakh per annum आप इसमें भी आप इजीली अर्न कर पाएंगे। देन यू हैव स्टैटिस्टिक, जिन बच्चों को पसंद है वो स्टैटिशियन बन सकते हैं अपने फ्यूचर कैरियर ऑप्शंस को लेकर। तो देखिए यहाँ पर आपका मैथमेटिकल बैकग्राउंड होना बहुत ज़्यादा प्रीफरेबल है। कहीं ना कहीं मैथमेटिक्स ही पार्ट है स्टेट्स का भी, तो कहीं ना कहीं आपका जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है वो भी ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। पीसीएम ज़्यादा प्रीफरेबल बैकग्राउंड है, कॉमर्स के साथ भी आप कर सकते हैं। कॉमर्स विद मैथ का अगर आपका पास बैकग्राउंड रहता है तो बहुत ही अच्छा कैरियर ऑप्शंस आपके पास बनता है। बीएससी कर सकते हैं आप ट्वेल्थ के बाद, या फिर बीकॉम कर सकते हैं स्टेट से, मास्टर्स में एमकॉम या एमएससी कर सकते हैं, राइट। तो ये अपना एजुकेशन बैकग्राउंड रखकर भी आप स्टेट्स लाइन में अपना करियर बना सकते हैं। Somewhere around four to eight lakh near about से आपका करियर स्टार्ट हो सकता है फ्रेशर में। ये सैलरी भी इनफ होती है। जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होता रहेगा वैसे वैसे आपका सैलरी पैकेज भी बढ़ता रहेगा, राइट। सो बच्चों ये थे top eight, top eight career options जो कि बहुत ही ज़्यादा हाई पेइंग है और आने वाले डिकेड में पाँच साल में, दस साल में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर होने वाले हैं। अच्छा, इनमें से अगर आप किसी का भी अलग से एक इंडिविजुअल वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं उसका अलग से आपको डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, कैसे वो कोर्स को करना है, एडमिशन प्रोसीजर क्या है, कौन से कॉलेजेस हैं, क्या पढ़ाया जाता है, सब कुछ आपको डिटेल में समझाऊंगा। प्लीज़ कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye. This is Sunil signing off. Thank you so much. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.